अरे वाह चाची, बहू तो तुम्हारी बड़ी सुंदर है। क्यों रे कलुआ की बहू, तेरी आंखें खराब हो गई हैं क्या? तेरे को कहाँ से बहुत सुंदर लग रही है? सुंदर तो है जो है, देख नहीं रही है कैसी सिकुड़ी हो रही है। लगता है इसके माँ बाप ने इसको कभी पेट भर खाना ही नहीं दिया। अरे चुप भी करो तुम दोनों, अभी अभी तो मेरी बहू आई है, आते ही तुम लोगों ने नुस्खे निकालने शुरू कर दिए। अरे चाची, आते ही बहू के गुणगान गाने लग गई हो। हम तो बरसों से तुम्हारे साथ हैं, हमको ही भूल गई। <laughs> अब दुबली है तो है। अरे तुम लोग चिंता क्यों करती हो? इसकी माँ बाप ने जो खिलाया हो सो खिलाया हो। अब मेरे घर आ गई है, अब मैं अपने हाथों से बनाकर इसे अच्छा अच्छा खाना खिलाऊंगी। देखना कैसे मोटी ताजी हो जाएगी, बिल्कुल मेरे जैसे।
अरे नहीं मम्मी, पायल ना जरा हेल्थ कॉन्शियस है, उसको फिट रहना पसंद है, इसलिए वो अपना वजन कंट्रोल करके रखती है और ऐसी कोई बात नहीं है।
अच्छा जी बेटा, देखा शीला, तेरा बेटा तो बहू के आते ही अपनी पत्नी की वकालत करने लग गया। अब तू देख ले, तेरे दिन खत्म। अब इस घर में तो तेरी बहू की ही चलेगी। अब तेरा बेटा तेरा बेटा नहीं रहा, किसी के जोरू का गुलाम बन गया है। अरे बस भी करो जीजी, क्या आते ही टांग खींचने में लग गई हो मेरे बच्चों की? घर में आने तो दो। आ जाओ बेटा, दोनों अंदर आओ साथ में, और दोनों अपना सीधा पैर आगे बढ़ाना पहले। जी मम्मी जी। चलो सारा काम हो गया किचन का, अच्छा अच्छा नाश्ता भी बना दिया है। बहू का पहला दिन है आज ससुराल में, बेचारी को अच्छा खाना मिल जाए तो उसका भी दिन अच्छा निकले। प्रणाम माँ जी। खुश रहो बहू, सदा सुहागन रहो। अरे बहू, इतनी सुबह सुबह उठने की क्या जरूरत थी? सुबह कहाँ है मम्मी जी, मैं तो रोज जल्दी ही उठती हूँ। सुबह उठते ही पहले योगा करती हूँ एक घंटे, उसके बाद काम पे आती हूँ। पर बेटा अभी तुझे काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी तेरी नई नई शादी हुई है, तू अपनी शादी एंजॉय कर। थोड़ा बहुत काम जो है घर में मैं देख लूँगी, फिर तो वैसे भी तुझे ही करना है सब। नहीं नहीं मम्मी जी, किचन में देख लूँगी, आप चिंता मत करो। ये क्या मम्मी जी, सुबह सुबह आपने इतना सारा खाना बना लिया, छोले भटूरे भी बना लिए, इतना ऑयली खाना? नहीं नहीं बहू, हम लोग ऑयल नहीं खाते, मैं तो सारा खाना देसी घी में बनाती हूँ, देसी घी में। तू भी खा और जल्दी से मोटी ताजी हो जा हमारे जैसे। क्या मम्मी जी आप क्या बोल रहे हो? मम्मी मैं अपनी हेल्थ को लेकर बहुत कॉन्शियस हूँ, मैं ये सब ऑयली खाना बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ। अरे बहू कैसी बात कर रही है तू, मैंने तुम्हारे लिए इतना अच्छा खाना बनाया है और तुम बोल रही हो मैं नहीं खाऊंगी। हाँ मम्मी जी, पर मैं सही बोल रही हूँ, मुझे माफ़ करिएगा, मैं ये सब तला गला ऑयली खाना बिल्कुल नहीं खाती हूँ। और मैं तो कहती हूँ आप लोगों को भी ये सब चीज़ें नहीं खानी चाहिए। सुबह सुबह आप इतना ऑयली खाना खाओगे हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ता है। अरे बहू, हम तो सालों से यही खाते आ रहे हैं, आज तक तो कुछ नहीं हुआ।
और मेरे बेटे का तो ये फेवरेट खाना है, उसे तो बहुत पसंद है छोले भटूरे। क्या ये भी ये सब खाते हैं? आज के बाद इनका तला गला खाना बिल्कुल बंद है माँ जी। आपको खाना है तो आप खाइए, लेकिन ये तो नहीं खाएँगे। अरे कैसे नहीं खाएगा? मैं बात करती हूँ। सुनिए जी, मम्मी ने तो सुबह सुबह छोले भटूरे बना के रख दिए हैं।
क्या? तो लाओ ना यार, जल्दी से खाऊं, मेरे पेट में तो चूहे कूद रहे हैं, मुझे तो बहुत पसंद है छोले भटूरे।
क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? इतनी सुबह सुबह इतना ऑयली खाना कौन खाता है? तभी इतना गोलू मोलू हो रहे हो, पेट निकल के बाहर आ रहा है। अरे अपनी हेल्थ की कोई चिंता है कि नहीं तुम्हें? आज के बाद तुम्हारा सारा ऑयली खाना बंद, तुम वही खाओगे जो मैं बोलूँगी, समझे?
अरे कहाँ से तुमको गोलू मोलू दिख रहा हूँ? एकदम फिट तो हूँ। मैं तो हर तीसरे दिन छोले भटूरे खाता हूँ, मुझे तो कुछ नहीं होता।
ये ले बेटा, गर्मा गर्म छोले भटूरे तेरी पसंद के बनाए हैं मैंने, खा ले बेटा अच्छे से। नहीं जी, तुम ये छोले भटूरे बिल्कुल नहीं खाओगे। अरे क्यों नहीं खाएगा? तुझे नहीं खाना है तो मत खा, मैं तो अपने बेटे को अपनी पसंद का ही खाना खिलाऊँगी। और मेरे बेटे को छोले भटूरे बहुत पसंद है, इतने सालों से पाल रही हूँ तो मुझे तो इतना पता होगा ना। तू कल की आई, तुझे सब पता है अभी से। नहीं खाएँगे मम्मी जी, मैंने बोल दिया ना कि ऑयली खाना नहीं खाएँगे मतलब नहीं खाएँगे। खाएगा, कैसे नहीं खाएगा? अच्छा बेटा तू ही बता, तू खाएगा छोले भटूरे अपनी माँ के हाथ का बना हुआ या नहीं? मेरी बात सुनो जी, खबरदार अगर तुमने इतना ऑयली खाना खाया तो अपनी सेहत का ध्यान रखो। खा ले बेटा, हम तो रोज नाश्ते में ये खाते ही हैं तला गला, हमें तो कुछ नहीं होता। ये बहू को पता नहीं क्या हो गया है, कहाँ से पढ़ के आई है। हम्म खा भी मत लेना गलती से, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बेटा अब तू ही बता, खाएगा या नहीं खाएगा?
दो माँ, खा लेता हूँ मैं।
देखा, मैंने कहा था ना, मेरा बेटा अपनी माँ के हाथ का खाना खाए बिना रह ही नहीं सकता। तुझे नहीं खाना है तो मत खा, मेरी बला से। लोगों के बेटे होते होंगे शादी के बाद पराए, मेरा बेटा तो हमेशा मेरा बेटा ही रहेगा, मेरा अच्छा बच्चा। सच में यार, इन लोगों को हेल्थ के बारे में कोई अवेयरनेस नहीं है। हम्म। आज तो मैंने अपने बेटे के लिए रसगुल्ले बनाए हैं, मेरे बेटे को तो बहुत पसंद है मीठा। क्या माँ जी, आप सच में इनको बीमार करना चाहती हैं क्या? सुबह सुबह से आप ये उल्टी सीधी चीजें क्यों ही नहीं खिलाती हैं? ये कुछ भी नहीं खाएँगे, अभी सिर्फ ये सैलेड खाएँगे, सैलेड। कुछ खाना नहीं बनाना पड़े इसीलिए बहाने कर रही है ना बहू तू, तो तू मत बनाना, मैं अपने बेटे को बना के खिला दूँगी। और ये घास फूस तू ही खा, मेरा बेटा ये कच्ची सब्जियाँ घास फूस नहीं खाएगा। माँ जी, आपको एक सिंपल सी बात क्यों समझ में नहीं आती? ये चीजें कभी कभार तो ठीक है, लेकिन रोज रोज ये चीजें खाना अच्छा नहीं होता है सेहत के लिए। बस बहू, बहुत हो गया तुम्हारा, तुम्हें जो खाना है वो खाओ, मैं तुमको कुछ नहीं बोलूंगी, लेकिन मेरा बेटा वही खाएगा जो मैं उसे खिलाऊंगी।
तू बता बेटा, खाएगा ना रसगुल्ले? नहीं जी, आज तो आपको सैलेड ही खाना पड़ेगा। तू बता, क्या खाएगा तू?
मम्मी, आज मैं सैलेड ही खा लेता हूँ, वैसे भी मेरा पेट थोड़ा गड़बड़ चल रहा है।
हाँ हाँ अब तो तू खाएगा ही ना। चाची ठीक ही कह रही थी, अब तो तू जोरू का गुलाम बन गया है। माँ की कौन सुनेगा अब? इतने सालों से मेरे हाथ का बना खाना खा रहा है, आज तक मैंने तुझे कभी बीमार नहीं होने दिया। और ये लड़की जब से आ गई, तुझे ऐसा लगता है कि मैं तुझे बीमार कर रही हूँ खाना खिला खिला के। सही कहते हैं लोग, शादी के बाद औलाद अपनी नहीं रहती, पराई हो जाती है।
अरे यार मम्मी, ऐसी कोई बात नहीं है। कल भी तो मैंने आपके कहने पे छोले भटूरे खाए थे ना। और सुना यार, क्या शादी के मज़े? पर तू अचानक अचानक मेरे घर कैसे आ गया? इतना क्या ज़रूरी काम है तुझे? अरे यार, क्या बताऊँ, हालत ख़राब हो गई है शादी के बाद तो। क्यों? भाई तेरी तो लव मैरिज है। क्या प्रॉब्लम हो गया? अरे यार, कुछ मत पूछ। रोज सुबह उठते ही घर में चिक चिक शुरू हो जाती है। माँ बोलती है, ये खा। और पायल बोलती है, ये खा। पायल को तो तू जानता ही है, कितनी हेल्थ कॉन्शियस है। वो मुझे कुछ मीठा, तला गला कुछ खाने नहीं देती। और मम्मी, हम बचपन से वही खाते आ रहे हैं तो उसको लगता है कि मेरा बेटा भूखा मर जाएगा। पहले की पसंद का खाना खाओ तो दूसरे गुस्सा हो जाती है, और अगर दूसरे के मन का खाओ तो पहले गुस्सा हो जाती है। अब यार क्या करूँ, ना तो माँ को दुखी कर सकता और ना पायल को। करूँ तो क्या करूँ, कहाँ फंस गया यार। शादी के पहले ही अच्छा था। अरे तू चिंता मत कर, मेरे पास आसान तरीका है, इसीलिए तो आया हूँ भाई तेरे पास। कुछ तो इलाज बता इसका। देख तू ना कल घर में जब तेरे ये सब शुरू होना ड्रामा, तो एकदम गुस्से में बोलना कि मुझे ना किसी की पसंद का खाना नहीं खाना है। अरे मैं भी तो इंसान हूँ, मेरी भी अपनी पसंद है, मुझे जो अच्छा लगेगा मैं वही खाऊंगा। और अगर तुम दोनों ने ज़्यादा झगड़ा किया, ज़्यादा चिक चिक करी ना, तो मैं इस घर में आना ही बंद कर दूंगा, बाहर ही रोज़ खाना खाया करूँगा। समझ आया? सच में काम करेगा ये आइडिया तेरा? हाँ हाँ पक्का करेगा, तू आजमा कर तो देख। ठीक है भाई, चलता हूँ फिर।
चल बेटा, नाश्ता कर ले, तेरी पसंद का खाना बनाया है आज मैंने। हाँ जी, नाश्ता तो कर लीजिए, लेकिन आज आप नाश्ते में सिर्फ और सिर्फ ओट्स खाएंगे, कोई भी तला गला चीज नहीं खाएंगे आज आप।
अरे यार फिर शुरू हो गए आप दोनों। एक बात मेरी आप दोनों ध्यान से सुन लो, आज के बाद मैं वही खाऊंगा जो मुझे खाना होगा। अरे मैं भी इंसान हूँ, जो मेरी मर्जी होगी वो खाऊंगा। कोई बोलेगा ये खाओ, कोई बोलेगा वो खाओ। और हाँ, अगर ज़्यादा चिक चिक करी ना तुम दोनों ने, तो आज के बाद ना मैं घर पे खाना खाना ही बंद कर दूंगा, बाहर से ही खा कर आऊँगा। तुम दोनों रहना फिर शांति से।
हाँ बेटा, जब तक ये बहू नहीं थी हम लोग कितना शांति से रहते थे अपने घर में खुशी खुशी, लेकिन ये बहू जब से आई है सब काम गड़बड़ करके रखी है।
मम्मी बस करो ना, फिर शुरू हो गए आप। एक काम करता हूँ, मैं ही घर छोड़कर चला जाता हूँ, फिर दोनों शांति से लड़ते रहना।
अरे नहीं नहीं बेटा, तुझे जाने की कहीं ज़रूरत नहीं है।
तू ही तो मेरे जीने का सहारा है। ठीक है, तू कहता है तो आज के बाद मैं तेरे लिए कुछ नहीं बनाऊंगी, तेरी जो मर्जी हो वो खाना। हाँ जी, मैं भी कुछ नहीं कहूँगी आपको, जो मर्जी हो आप खाते रहना, लेकिन आप घर छोड़कर ऐसे मत जाओ जी।
ये हुई ना बात, आइडिया काम कर गया मेरे दोस्त का। <laughs> तो हेलो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी? और शादी के मज़े आपके भी तो ऐसे नहीं है ना? तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को राम राम। अपना और अपने पूरे परिवार का खूब ध्यान रखिए और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कीजिए।